कभी सोचा है एक डॉक्टर का काम क्या होता है? लोगों की तकलीफों को दूर करना, उनके दर्द को दूर करना, उनकी जान बचाना। एक डॉक्टर का दिल सिर्फ अपने लिए नहीं धड़कता, बल्कि अपने मरीजों के लिए धड़कता है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी डॉक्टर की कहानी बताने आई हूं जिसकी धड़कनें हमेशा के लिए थम गई। लेकिन क्यों? क्योंकि आज भी कुछ दरिंदे समाज में आजाद घूम रहे हैं। वो एक साधारण लड़की थी, बड़ी होकर लोगों की सेवा करना चाहती थी। कोलकाता के एक अस्पताल में डॉक्टर बनी। दिन रात मेहनत करती थी बिना किसी शिकायत के। उसकी आंखों में एक ही सपना था, लोगों की मदद करना और अपने माँ-बाप की आंखों में गर्व देखना। लेकिन एक रात सब बदल गया। उस रात जब वो मरीजों की देखभाल कर रही थी, थोड़ी देर के लिए सुस्ताने के लिए वो गई, पर वो नहीं जानती थी कि उसके दो पल सुस्ताने वाले उसकी जिंदगी के आखिरी पल बन जाएंगे। वो नहीं जानती थी कि समाज के कुछ दरिंदे उसकी इंतजार में बैठे हैं, जो उसे इंसान नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक शिकार समझ रहे थे। उन्होंने उसकी इज्जत को तार तार कर दिया। उसकी चीखें, वो चीखें जो शायद आसमान तक पहुंची होंगी, लेकिन जमीन पर किसी ने उस चीख को नहीं सुना। उसकी मासूमियत, उसकी मेहनत, उसकी जिंदगी, सभी कुछ एक पल में बर्बाद हो गया। और उसके बाद क्या हुआ? पुलिस आई, मीडिया आया और हम सब ने देखा। कुछ दिनों तक खबरें चली, मोमबत्तियां जली, पोस्टर लगे और फिर सोचिए एक माँ बाप की हालत कैसी रही होगी, कैसी चल रही होगी, जिनकी बेटी बचपन से लेकर मेहनत करती हुई, बहुत सारी सीढ़ियां पार करती हुई डॉक्टर बनी, वो अखबार की सुर्खियों में कहीं दफन सी हो गई है। उस रात की चीखें क्या अब भी सुनाई देती हैं, या फिर इस सोने समाज के सन्नाटे में कहीं खो गई हैं? ये सिर्फ उसकी कहानी नहीं है, ये समाज की हर औरत की कहानी है जो इस समाज में सुरक्षित नहीं है। हम मोमबत्तियां जलाते हैं, हम नारे लगाते हैं, हम जस्टिस की मांग करते हैं, लेकिन कब तक? कल फिर कोई ऐसी घटना होगी, परसों फिर कोई ऐसी घटना होगी। आखिर कब तक? कब तक हमारी बेटियां, हमारी बहनें इस खौफ भरी जिंदगी में जिएंगी? कब तक हम उन चीखों को अनसुना करते रहेंगे? और कब तक हम पोस्टर हाथों में लेके, मोमबत्तियां हाथों में लेके प्रदर्शन करते रहेंगे, जबकि असली अपराधी आज भी कहीं आजाद घूम रहे हैं। ये कहानी कोई ऐसी कहानी नहीं है जिसको कल भुला दिया जाए, बल्कि ये कहानी तो वो कहानी है जिसे हमें हर रोज याद करना चाहिए, ताकि इस समाज को बदलने की कोशिश पूरी हो सके, ताकि कोई और बेटी, कोई और डॉक्टर इस तरह की बर्बरता का शिकार ना बन सके। क्या हम वाकई तैयार हैं उस बदलाव के लिए? क्या हम सिर्फ चुप रहेंगे या फिर इंसाफ की लड़ाई में हिस्सा लेंगे? मैं आपको एक सवाल पूछना चाहती हूँ, अगर ये आपकी बहन होती, अगर ये आपकी बेटी होती, तो क्या आप चुप रहते? नहीं ना। इसलिए आज ये आवाज सिर्फ मेरी नहीं बल्कि आपकी आवाज भी जुड़नी चाहिए, बल्कि हम सबकी आवाज जुड़नी चाहिए, ताकि उसकी चीखें अनसुनी ना रह जाएं, कहीं खो ना जाएं, ताकि उसे इंसाफ मिले, ताकि ये समाज उस इंसानियत को याद कर सके, दोबारा से जिंदा कर सके जिसे हमने कहीं खो दिया है। ये लड़ाई सिर्फ एक केस की नहीं है, ये लड़ाई समाज में बदलाव के लिए है, और वो बदलाव आपसे, मुझसे और हम सबसे आएगा।
आओ हम खुद से ये प्रॉमिस करें, justice for every woman, freedom for every woman.